फ्रेंड, शादी अनुदान ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको कोई भी एक ब्राउजर खोल लेना होगा और ब्राउजर के सर्च बार में आपको सर्च करना है shadi anudan dot U P S D C dot G O V dot in लिखकर आपको सर्च कर देना है। जैसे ही हम shadi anudan dot U P S D C dot G O V dot in लिखकर सर्च करेंगे, हम इस वेबसाइट पर आ जाएंगे। अब यहीं से फ्रेंड शादी अनुदान के लिए ऑनलाइन अप्लाई होता है। तो यहाँ देखिए नया पंजीकरण लिखे हुए, सबसे पहले आपको इसके ऊपर क्लिक करना होगा। नया पंजीकरण के ऊपर क्लिक करने के बाद हम इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पे सबसे पहले आपको आवेदक का आधार संख्या डालना है। तो आवेदक फ्रेंड लड़की की माँ या पिता जिसके नाम से भी आप अप्लाई कर रहे हैं वो वही आवेदक होगा। तो सबसे पहले आपको आवेदक का आधार संख्या डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे ये कैप्चा कोड डाल देना है। उसके बाद इस चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करना है। चेक बॉक्स के ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए पेज रिफ्रेश हुआ है। यहाँ पे दे रहा है आधार वैलिडेट करने हैं तो ओटीपी भेजिए, इसके ऊपर हमें क्लिक करना होगा। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। जो भी आपके आधार कार्ड में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस नंबर पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ इस बॉक्स में डालना है। उसके बाद ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में भरना है और वैलिडेट ओटीपी के ऊपर क्लिक करना है। तो जैसे ही हमारा ओटीपी वेरीफाई होगा, यहाँ पे देखिए आधार कार्ड से जो भी डिटेल रहेगा आवेदक का यहाँ पे सब ऑटोमेटिक दिखने लगेगा। अब उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको अपना विधानसभा यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं कि शहरी क्षेत्र से, आपको वो यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना तहसील सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद विकास खंड सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद ग्राम पंचायत का नाम आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको अपने गाँव का नाम यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको एक मोबाइल नंबर आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद आपको एक ईमेल आईडी डालना है। ईमेल आईडी कंपलसरी नहीं है, आप डाल भी सकते हैं, छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद सुरक्षित करे के ऊपर क्लिक कर देना है। सुरक्षित करे के ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए हमारा रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो गया। यहाँ पे देखिए हमें एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है। इस रजिस्ट्रेशन नंबर को हमें कहीं लिख के रख लेना होगा। उसके बाद यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है please log in to complete your application form. तो अब आपको यहाँ पे क्लिक करके सबसे पहले आपको लॉग इन हो जाना है। लॉग इन करने के लिए आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा। जो रजिस्ट्रेशन नंबर अभी आपको मिला था वो रजिस्ट्रेशन नंबर अभी आपका ऑटोमेटिक फिल होकर आ गया है, आपको डालने की जरूरत नहीं है। उसके बाद इस बॉक्स में आपको ये कैप्चा कोड डालना है। उसके बाद यहाँ पे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी भेजे लिखे हुए है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब उसके बाद दोबारा आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में डाल देना है। उसके बाद ये कैप्चा कोड आपको इस बॉक्स में डालना है और लॉग इन करे लिखे हुए इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो लॉग इन करने के ऊपर जैसे ही हम क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए हमने लॉग इन कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए फैमिली आईडी पूछ रहा है। Family ID friend ration card संख्या को कहते हैं। अगर आपको पता है तो आप डाल देंगे, नहीं तो इसको छोड़ देंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना धर्म सिलेक्ट करना है। आप हिंदू हैं, मुस्लिम है, आप क्या हैं वो आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। उसके बाद आवेदक विधवा है या फिर विकलांग है, आपको वो सिलेक्ट करना है। अगर विधवा विकलांग है तब आपको यस करना है, नहीं तो यहाँ पे नो करेंगे। अब उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है पुत्री के साथ आवेदक का संबंध। तो फ्रेंड माँ अगर आवेदक है तो आपको माँ सिलेक्ट करना है। अगर आपके पिता अप्लाई करवा रहे हैं तो पिता आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कि दूसरी पुत्री के विवाह के लिए आवेदन किया जा रहा है, तो अगर आप पहली पुत्री के लिए कर रहे हैं तब आपको नो कर देना है। अगर आप दूसरी पुत्री के लिए कर रहे हैं तब आपको यस करना है। उसके बाद आपको यहाँ इस बॉक्स में कैप्चा कोड भरना है। उसके बाद सुरक्षित करें और आगे बढ़े के ऊपर क्लिक कर देना है। अब उसके बाद ये पेज आएगा। अब आपको यहाँ पे देखिए पुत्री का आधार संख्या डालना होगा। उसके बाद इस बॉक्स में आपको कैप्चा कोड डालना है। उसके बाद यहाँ पे चेक बॉक्स है, इसके ऊपर क्लिक करना है और आधार वैलिडेट है तो ओटीपी भेज लिखे हुए इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको इस बॉक्स में डालना है। इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में डालना है और ओटीपी वैलिडेट के ऊपर क्लिक करना है। तो देखिए जैसे ही हमारा ओटीपी वेरीफाई होगा, यहाँ पे लड़की के आधार कार्ड से जो भी डिटेल रहेगा आपको यहाँ पे सब कुछ उठा लेगा। अब आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सिर्फ सुरक्षित करे के ऊपर क्लिक कर देना है। सुरक्षित करे के ऊपर क्लिक करने के बाद हमारे सामने ये पेज खुल कर आएगा। अब आपको यहाँ पे आय का विवरण देना होगा। आपको अपने आय प्रमाण पत्र पर जो आवेदन संख्या होता है आपको वो यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आय प्रमाण पत्र पर जो प्रमाण पत्र संख्या होता है आपको यहाँ पे डालना है, कैप्चा कोड भरना है और यहाँ पर लिखा हुआ है वार्षिक आय जांच, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए आय प्रमाण पत्र का सारा विवरण उठा लिया है ऑटोमेटिक। अब आपको ये कैप्चा कोड यहाँ इस बॉक्स में भरना है और सुरक्षित करें और आगे बढ़े लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही हम सुरक्षित करें और आगे बढ़े के ऊपर क्लिक करेंगे हम इस पेज पर आ जाएंगे। अब यहाँ पे जाति प्रमाण पत्र का विवरण देना होगा। तो जाति प्रमाण पत्र पे जो आवेदन संख्या होता है आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद जाति प्रमाण पत्र पे जो प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या होता है वो आपको यहाँ पे डालना है। उसके बाद ये कैप्चा कोड भरना है और जाति प्रमाण पत्र जांच लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए जाति प्रमाण पत्र का जो विवरण है ऑटोमेटिक उठा लिया है। अब आपको ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में भरना है और सुरक्षित करे हुए आगे बढ़े लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब उसके बाद देखिए ये पेज आएगा। अब आपको यहाँ पे वर का विवरण देना होगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको विवाह की तिथि डाल देना है। उसके बाद वर की आयु आपको वर्षों में डालना है कि दूल्हा कितने वर्ष का है। उसके बाद यहाँ पे आपको वर का नाम डाल देना है। उसके बाद आपको वर का पूरा एड्रेस आपको यहाँ पे डाल देना है। बाद आपको ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में भरना है और सुरक्षित करे हुए आगे बढ़े लिखे हुए इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे आपको बैंक का विवरण देना है। तो बैंक का विवरण फ्रेंड आपको आवेदक का बैंक का विवरण देना है। सबसे पहले बैंक का डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद बैंक का नाम आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको बैंक का शाखा आपको यहाँ पे चुनना है। उसके बाद आपको आईएफएससी कोड यहाँ पे नीचे देखने को मिलेगा, आपको सिलेक्ट करना है। बाद आपको खाता संख्या भरना है। ये कैप्चा कोड आपको इस बॉक्स में भरना है और सुरक्षित करें आगे बढ़े लिखा हुआ है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब उसके बाद देखिए ये पेज खुल कर आएगा। अब आपको यहाँ पे शादी कार्ड और जो है बैंक पासबुक अपलोड करना होगा। तो दोनों फ्रेंड पीडीएफ में आपको 50 केबी से 200 केबी के बीच में रख के आपको अपलोड करना है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए शादी का प्रमाण पत्र पूछ रहा है तो आपको यहाँ पे शादी कार्ड सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए ब्राउज लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करके आपको जहाँ भी पीडीएफ है आपको ये सिलेक्ट करना है। उसके बाद बैंक पासबुक भी इसी तरह से ब्राउज के ऊपर क्लिक करके आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद अपलोड पासबुक लिखा हुआ है, इसके ऊपर क्लिक करके अपलोड कर देना है। और यहाँ पे देखिए सुरक्षित करे हुए आगे बढ़े लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको क्लिक करके आगे बढ़ जाना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए फॉर्म का प्रीव्यू हमारे सामने खुलकर आ गया। आपको फॉर्म को अच्छी तरीके से चेक कर लेना होगा कि आपने कुछ गलती तो नहीं की। अगर आप कुछ गलती की है तो सबसे पहले आपको ये कैप्चा कोड भरना है और यहाँ देखिए संशोधित करे लिखे हुआ है, इसके ऊपर आपको क्लिक करके फॉर्म करेक्शन कर लेना है। अगर आपका फॉर्म सही है तब आपको यहाँ पे देखिए फाइनल सेव करे लिखे हुए है, इसके ऊपर क्लिक करके आपको फाइनल लॉक कर देना है। तो फाइनल लॉक हो जाने के बाद आपको दोबारा से बैक आना होगा, आपको स्टार्टिंग वाले पेज पर आना होगा जहां से आपने स्टार्टिंग किया था। अब यहाँ पे देखिए आवेदन पत्र प्रिंट लिखा हुआ है, इसके ऊपर आप क्लिक कर सकते हैं या तो फिर आवेदनकर्ता लॉगिन करे लिखा हुआ है, इसके ऊपर आप क्लिक करना है। दोनों जगह से आप कहीं भी क्लिक करके आपको सबसे पहले फाइनल प्रिंट निकालना होगा। मैं यहाँ पे आवेदनकर्ता लॉगिन करे लिखा हुआ है, इसके ऊपर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। अब उसके बाद देखिए ये पेज खुल कर आएगा। अब आपको सबसे पहले आपको अपना रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में भरना है और ओटीपी भेजे के ऊपर क्लिक कर देना है। अब उसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ इस बॉक्स में डाल देना है। उसके बाद ये कैप्चा कोड इस बॉक्स में भरना है और लॉगिन करे लिखा हुआ है, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब उसके बाद यहाँ पे देखिए जैसे हमने लॉगिन करे के ऊपर क्लिक किया, हमारे सामने यहाँ पे देखिए फाइनल प्रिंट आ गया है। अब आपको इसको प्रिंट करवाना होगा। प्रिंट करवाने के बाद आपने जो जो डॉक्यूमेंट लगाया था ऑनलाइन अप्लाई करते समय सभी डॉक्यूमेंट का फोटो कॉपी इसके साथ में आपको अटैच करना है। और अगर आप ग्रामीण क्षेत्र से हैं तब आपको बीडीओ से इस फॉर्म को सत्यापित करवाना है। अगर आप शहरी क्षेत्र से हैं तब आपको एसडीएम से सत्यापित करवाना है। बीडीओ या फिर एसडीएम से फॉर्म सत्यापित हो जाने के बाद आपका जो भी धनराशि होगा वो आपके बैंक अकाउंट में आपको ट्रांसफर कर दिया जाएगा। इसी तरह से फ्रेंड शादी अनुदान के लिए ऑनलाइन अप्लाई किया जाता है। तो वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको समझ में आए हो तो चैनल सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा। अगर कोई जानकारी न समझ में आए तो मुझसे कमेंट करके पूछिएगा, मैं आपको बता दूंगा। धन्यवाद।